हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल गाइड़ड़ा में आज हम बात करेंगे ऐसे अप्लिकेशन के बारे में जिसको गूगल ने रिसेंटली रिमूफ कर दिया है अपने गूगल प्ले इस्टोर से तो चलिए सुरू करते हैं उस अप्लिकेशन का नाम है रिमूफ चाइना अप्लिकेशन हाल ही में गूगल ने रिमूफ चाइना अप्लिकेशन को रिमूफ कर दिया है गूगल प्ले इस्टोर से रिमूफ चाइना अप्लिकेशन को जैपूर की एक कमपनी है उसका नाम है वन टच एप लैब कि दोरह इसको बनाय गया था और सिर्फ वन मिलियन डाउनलोड हुआ था सिर्फ 10 डेस में जो है क्रॉस कर गया था वन मिलियन और इसके खासियत ये था कि कोई भी इसको अपने सिस्टम में अपने मुवाइल में इस्टॉल जब करता था तो उसके मुवाइल में जितने भी चाइने अप्लिकेशन रहता था वो रिमूव हो जाता था अपने आप रिमूव हो जाता था उसके मुवाइल से जब इस्टॉल जो है लोग करने के बाद जो है रिमूव चाइना एप्स इस तरह से शो होता था इसके बाद अपने सिस्टम को स्केन करवाता था इसके बाद आपको जो है जहां पर एक जो और पेज ओपिन होता था जो यह कहल दा कि आपके सिस्टम में आपके मॉबाइल में कोई चाइना अप्लिकेशन जो है नहीं मिलता है इसका फिर्मस होने का दिन था कि कॉरोना वारश आउट Benson घो था वो काफी ज्यादा जो है इंडिया में लोग इस से जो काफी ज्यादा लोग परिशान थे इसके वासे हुह इस इसब आप प्रेटिंग में जो था टॉप पे था ये गूगल प्लेस्टोर पे और इसको जो है अभी आप्लिकेशन को जो होगा किया था 5 प्लस टाइम इसको डाउनोड किया गया था और इसका famous होने का जीर्यन था coronavirus outbreak और इंडिया-चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट को ले करके जो है यह काफी जादा famous हूँ अप्लिकेशन और इस ङासओ को जो है रिमोग चैना अप्मिकशन को जो है इसका पॉजिटिव रिवी मिला था था हमारे Google Play Store पर yap इसके बाद इसका Average रेटिंग जु था वोg 4.89 स्तार इसका Average रेटिंग था दहीं कि यहाँ पर शोवारा 4.89 7 स्टार इसके एवरेज रेटिंग था सिर्फ जो है वन मिलियन क्लॉस कर गया था सिर्फ टेंड डेज में अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहे हैं शुक्रिया